देखो दो देखो एक ही काम का है, बाकी दो अलग अलग न्यूस पेपर से हम उठाएंगे, सबसे बहले आर्टिकल डिसकस करेंगे हिंदू का, साउथ हेश्या में एनर्जी स्क्योटी से समधित, दूसरे नंबर पे हम फैटरलिजम का मोडल्स डिसकस करेंगे, इसमें देखो बलकि स्ठीडिक जादा होगा और करेंट अफ़ेर का कंटैस्ट होगा, लेकिन फैटरलिजम का पूरा जो मोडल है आज हम इस आर्टिकल में समझेंगे, इस टोपिक में हम समझेंगे, तीसे नंबर पे हम आर्टिकल डिसकस करेंगे, इंडियान एक्सपेस का सी राजा मोहन का यूरोप, रॉश्या, इंडिया, ट्राइंगल से समंदित. कोट है आज का Religion is matter between man and his maker. सदार पतेल ने ये बात बोली थी Secularism से समंदित जब आपको लिखना हो न या फिर Communalism से समंदित कुछ लिखना हो समाज में नफरत से समंदित कुछ लिखना हो तो ये कोट आप इस्तमाल कर सकते हो मतलब क्या है? देखो धरम के नाम पे आज के समय में बहुत लड़ाई जगडा होता है आपने देखा होगा कितनी नफरतें फैली हुई है तो सदार पतेल ने बोला था कि देखो धरम के नाम पे लड़ना जगड़ना व्यर्थ है कि रिलीजन एक ऐसा मामला है जो सिरफ और सिरफ इनसान जिसको बगवान ने बनाया है इनसान के बीच में और बनाने वाले के बीच में है अब चलिए डिसकेशन स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इंपोर्टन आर्टिकल साउथ हैसिया में एनर्जी स्क्योटी से समधित है आप जी एस पेपर 3 के इस टोपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हूँ देखो शुरुवात में आर्टिकल में ना साउथ हैसिया के वेरियस कंट्रीस में electricity situation को आपस में compare गया गया है जैसे इंडिया में कितनी electricity produce होती है निपाल में कितनी बुटान में कितनी क्या वहाँ पे supply और demand के बीच में gap है ये सब चीजें आपस में compare की गई है साउथ हैसिया देखो वैसे मतलब पूरे world की जो total population है न उसका 25% तो South Asia में रहता है लेकिन land mass है सिरफ 5% यानि world का 5% area लेकिन population 25% और South Asia में electricity की जो generation है न पिछले कुछ सालों में काफी ज़्यादा increase हो गई है जैसे 1990 में South Asia में electricity produce होती थी 340 terawatt hours और 2015 में कितने 1500 terawatt hours तो देख लिजिए exponentially increase होई है electricity की production जहां बंगलादेश में अभी फिलाल 100% electrification है यानि इसका मतलब यह है 100% electrification का मतलब है वहाँ पे कोई भी electricity से अच्छूता नहीं है अब देखो किसी ने connection लगवा नहीं रखा तो वो अलग बात है लेकिन ऐसा नहीं है कि government वहाँ पे बिजली अभी तक पहुंचा नहीं पाई है ऐसी कोई जिगह नहीं है बंगलादेश में तो वहाँ पे 100% electrification है जहां एक तरफ देखो बंगलादेश ने 100% electrification achieve किया हाल ही में लेकिन दूसरी तरफ बुटान, मालदीव, शिरलंका ये ऐसे देश हैं इन्होंने 100% electrification 2019 में ही achieve कर लिया था वो बात अलग है देखो ये कम population वाले देश हैं बुटान की population बता कितनी है? कितनी? सिरफ 7 लाख और मालदीव की कितनी है? मालदीव की भी इतनी है 5-7 लाख तो हमारे तो सिरफ देली में ही 2-3 करोड़ लोग रहते हैं और यहां की population 5-7 लाख है तो वहाँ पे 100% electrification आसान है इंडिया में electrification फिलाल कितना है? 94.4% यानि बाकी बचे हुए 5% लोग ऐसे हैं जहां तक जिनको अभी भी electricity की access नहीं है सरकार वहाँ पर बिजली नहीं पहुंचा पाई है और अफगानिस्तान में 97.7% पाकिस्तान में electrification कितना है? सिरफ 73.9% ये तो बात की कितने percent electrification है? rates की बात करें भुटान में देखो electricity सबसे सस्ती है इसके अलावा देखो renewable energy पर focus भी विबिन देशों का अलग-अलग है जिसे इंडिया काफी जादा focus कर रहा है renewable energy पर इंडिया ने तो target भी रखा है 2030 आते आते हम 40% जो electricity है वो renewable sources से generate करेंगे जहां दूसरी तरफ पाकिस्तान में तो electricity production काफी कम है वहाँ पे तो industries बंद हो रही है electricity की shortage की वज़े से renewable energy तो आप एक बार छोड़ी दीजिए पाकिस्तान के लिए renewable energy फिलाल कोई माइने नहीं रखती उनको तो बिजली चाहिए कहीं से भी आए कोकि उनके पास बिजली की बहुत कमी है इसके बाद राइटर बोलते हैं देखो South Asia में जो भी देश है ना उनका मकसद यह है हर एक household को हर एक घर को electricity provide करना लेकिन कैसे ऐसा नहीं कि बहुत महंगी electricity provide करना affordable electricity provide करना quality electricity electricity provide करना ऐसा नहीं कि dim light आ रही है या फिर बहुत कम समय के लिए आ रही है यह सब कीवर्ड्स matter करते हैं तो electricity पर question आए ना आप answer writing में इन सब कीवर्ड्स का ज़रूर इस्तमाल कीजेगा electricity generation, transmission, distribution rural electrification, research and development environmental issues energy conservation and human resource training काफी बार देखो ऐसा बोला जाता है जो examiner होते हैं उनको ना कुछ keywords दिये जाते हैं ये keywords answer में होने चाहिए अब ये बात कितनी सच्छा है, कितनी गलत है ये तो का नहीं जा सकता लेकिन usually जो experienced लोग हैं वो बताते हैं कि examiner को keywords देती है UPSC तो हमारे answers में ना कुछ keywords जरूर होने चाहिए question की demand को पूरा करते हुए जैसे ही examiner को वो keywords मिलते हैं ना वो संतूष्ट हो जाता है कि हाँ बच्चा question की demand को पूरा करने के दिशा में आगे बढ़ रहा हैं बाकी folder material तो देखो हमारे पास लिखने के लिए बहुत होता है इसके बाद बात की जाती है किस type की electricity कौन से देश में produce की जाती हैं देखो ये जोग्रफी पर demand करता हैं जैसे इंडिया बहुत ज़दा rely करता है coal पर thermal power plants जो coal से चलते हैं हमारे देश में बहुत electricity produce करते हैं आपको भी पता है निपाल में 99.9% जो electricity produce होती है न हाइडरो पावर से क्योंकि ज़दा mountainous areas है निपाल में तो हाइडरो पावर का जो potential है उसे fully utilize किया गया है निपाल के द्वारा उसके बाद next है बांगादेश चूकि देखो बंगाल की खाड़ी से लगता है वहाँ पे gas के results हैं तो बांगादेश में जो power produce होती है 75% होती है natural gas से और सिलंका बहुत ज़दा depend करता है oil पर मतलब सिलंका अपनी GDP का 6% खर्च कर देता है oil के import पर तो South Asia में जिस देश की जैसी जोगरफी उसी हिसाम से वो देश energy उसी type की energy पर depend करता है इसके बाद writer बोलते हैं देखो जैसे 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 जिस देश में electricity का consumption increase होता है न वैसे वैसे उस देश की GDP भी boost होती है जैसे example के तोर पर 0.4% अगर energy consumption में increase होता है तो उस देश की GDP 1% per capita से increase हो जाती है ऐसा क्यों? ऐसा देखो मतलब simple से example है बिजली अगर हर जगह पे होगी तो नजाने कितनी चीज़ें आज के समय में electricity से होती है जैसे telecounseling मान लीजिए even education मान लीजिए electricity के बिना तो आज के समय में जीवन की कलपना करना भी बहुत ज़्यादा difficult है जितने नए-ने startups आए है क्या electricity के बिना चल सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं इसके बाद examples दिये जाते हैं जैसे देखो Bangladesh की जो GDP है उसमें 50.3 contribution है industrial और agriculture sector का ये possible नहीं हो पाता बिना electricity के उसी परकार से निपाल की GDP ग्रोथ है 2015 के अर्थक्वेक के बाद वो 7.3% है ये भी rapid urbanization और electricity की बढ़ी हुई consumption की वज़े से possible हो पाया जबकि पाकिस्तान में shortage है electricity की इस वज़े से वहाँ पे industrialization में कम ही आई बढ़ने के बज़ाए पाकिस्तान की GDP 12.4 billion dollars घट गई electricity की shortage की वज़े से क्योंकि industries छोड़ के चली गई पाकिस्तान को बिजली नहीं आएगी तो कौन industry लगेगी वहाँ पे इसके बाद next point में बोला जाता है कुछ देश देखो ऐसे हैं जैसे इंडिया जिनको लीड कर रहा है solar power driven electrification काफी ज़्यादा होने लगा है इससे जोब सी बैदा होती है solar energy के articles जब हम discuss करते हैं तो हम ये बात करते हैं कितना फाइदा है solar energy को utilize करने का अगर घरों की च्छतों पर जो solar panels लगे होते हैं उससे अगर electricity produce हो तो households को income saving होंगी वो दूसरी जग़ों पर खर्च करेंगे खेतों में solar panels लगे हों तो किसानों की income boost हो बहुत फाइदा है even type of electricity मतलब किस type की electricity South Asia में within countries produce कर रहे हैं उस पर भी depend करता है कि climate change को address करने के दिशा में South Asia कैसे आगे बढ़ेगा जैसे परधानमंत्री मोदी ने तो announce कर दिया कि India net zero status हांसिल कर लेगा 2070 से पहले यानि जितना carbon हम produce करेंगे उतना ही absorb कर लेंगे even 2030 तक renewable energy कितने इंडिया produce करेगा इस target को भी India ने increase कर लिया है पहले 450 gigawatt का हमने target रखा था अब बोल दिया है इंडिया ने कि हम 2030 आते आते 500 gigawatt renewable energy produce करेंगे काफी MBCS के target है South Asia में देखो renewable energy के resources भी काफी है hydropower, solar, wind, geothermal, biomass इन सब को use किया जा सकता है domestically renewable energy produce करने के लिए अब देखो यहाँ पे बात ये आती है कि South Asia South Asia में विबिन देश काफी corporate कर सकते हैं electricity के domain में अब जैसे Bangladesh को India electricity export करता है Bhutan को Bhutan India को electricity देता है India Nepal से भी electricity लेता है यह इस पे भी depend करता है कि हमारा परदोसी देश हमें कितनी सस्ती electricity दे रहा है जैसे देखो example के तोर पर अगर इंडिया में electricity produce करना महंगा है बुटान हमें सस्ता दे रहा है तो हम क्यों produce करेंगे फिर सस्ता बुटान से ले लेंगे बुटान तो मारा मित्र देश है ना इसमें वो आतम निर्भर self-sufficiency वो वाली बात तो आती नहीं है और अगर हम बुटान से electricity purchase करते हैं से उनका खर्चा भी चलता है राइटर का point ये है देखो South Asia में विबिन देशों के बीच में energy को लेके bilateral deals तो काफी है जैसे इंडिया नेपाल petroleum pipeline deal, इंडिया बुटान hydroelectric joint venture मयमार बहादेश, इंडिया गैंस pipeline लेकिन ना कोई combined agreement या फिर framework नहीं है जिसके तहत South Asia के countries आपस में corporate कर सके हैं, सार्क में आया था regional energy corporation framework वाला agreement sign नहीं हो उसका था पाकिस्तान की वज़े से लेकिन देखो अब समय आ गया है कि South Asia के देश भी आपस में corporate करें, electricity generation को लेके, electricity distribution के लेके बहुत scope है अगर corporate करेंगे तो South Asia की जो overall growth है न वो increase होगी South Asia से जो poverty है न वो खतम होगी तो ये main point है writer जो बोलना चाहते हैं ये पूरा article हमने discuss किया South Asia में energy security से सम्मदित चलते हैं आगे इसके बाद next जो article है वो federalism से सम्मदित हैं देखो एक बार फिर से तमिलाडू के governor और तमिलाडू की सरकार के बीच तकराव देखने को मिल रहा है हम पहले governor से सम्मदित issue को काफी detail से discuss कर चुके हैं कि किस परकार से खास करके opposition ruled states में governor के पीच और सरकार के बीच तकराव देखने को मिलता है आरोप लगता है कि central government governor का इस्तमाल करती है federalism सम्मदित जो model है उसको discuss करते हैं हर साल अल्मुष्ट हर साल UPSC federalism के ऊपर एक ना एक question directly indirectly पूछ लेती हैं तो federalism का जो पूरा model है आपके जहन में clear होना चाहिए इंडिया का federalism का model आखिकार है क्या context फिलाल ये है तमिलाडू assembly ने ने दो बिल्स पास किये जिसके तहत governor के पास जो विबिन उन्वेस्टीज के vice chancellor को appoint करने की power होती थी ना तमिलाडू assembly ने बिल पास करके governor से वो power चीन ली है यानि अब तमिलाडू में तमिलाडू की जो सरकार है ना वो universities में vice chancellor को appoint करेगी ये दिक्कत है तो अब हम federalism से सम्बंदित model को समझ लेते हैं federalism देखो principle of subsidiarity पर अधारिट है अगर यूपेशी question पूछ ले कि principle of subsidiarity क्या है ये देखो universally accepted और universally acknowledged principle है good governance के लिए मतलब अच्छी governance लानी है तो principle of subsidiarity को follow करना जरूरी है simple मतलब इसका ये है अगर किसी individual के द्वरा कोई काम किया जा सकता है तो उस काम के लिए friends की साहिता ना ली जाए family की साहिता ना ली जाए business associations की साहिता ना ली जाए और अगर कोई काम family level पे किया जा सकता है friend level पे किया जा सकता है तो उसके लिए neighborhood की साहिता ना ली जाए कोई काम regional government या फिर local government के level पे किया जा सकता है तो उसके लिए national government या फिर federal government की साइता ना ली जाए यानि higher जो authority है वो हमेशा subsidiary की भूमिका निभाए यानि साहय की भूमिका निभाए regional या फिर local government अगर कोई काम कर सकती है तो उसको वो काम करने दिया जाए federal और national government शिरफ subsidiary की भूमिका निभाए साहय की भूमिका निभाए तो ये है principle of subsidiarity principle of subsidiarity के देखो काफी सारे फाइदे भी है simple बात देखे आप माल लिजे कोई काम पंचायत के द्वरा किया जा सकता है तो उस काम को state government के द्वरा ना किया जाए ये कहा जाता है principle of subsidiarity के द्वरा अब देखो पंचायत को ज़्यादा जानकारी होती है local level की अगर पंचायत उस काम को करेगी तो ज़्यादा जानकारी के साथ करेगी efficiency अच्छी आएगी उनकी performance अच्छी होएगी वो समस्या को ठीक से address करेंगे जबकि state government उतना effectiveness से काम नहीं कर पाएगा क्योंकि ground situation के बारे में नहीं पता होता है state को तो इस प्रकार से हमने बात की principle of subsidiarity की अब देखो दो terms के बीच का मतलब आप जान लीजिए devolution of power और decentralization of power इन दोनों terms को आपने काफी बार सुना होगा example की साहिता से समझते हैं माल लीजिए अभी union government के पास power है property पे tax collect करने की और union government चाहती है कि ये power दे दी जाए state government को अब देखो दो तरीकों से union government के दवरा ये power state government को दी जा सकती है एक तो parliament में कोई कानून बना के या फिर executive decision से दूसरा तरीका ये हो सकता है सविधान को amend कर दिया जाए और सविधान में ही ये provision कर दिया जाए कि property tax को अब collect किया जाएगा state government के द्वारा अगर देखो सविधान में amendment लाय जाता है तो तो ये होगा decentralization of power समझ गे सविधान में provision हो गया है और power अब दे दी गई है state government को एक बार सविधान के रास्ते से power दे दी गई तो बाद में state से power वापस लेना आसान नहीं होता फिर से सविधान को amend करना आपको पता है आसान नहीं होता process थोड़ी difficult है article 368 के according और अगर देखो सिर्फ पार्लियमेंट में एक act पास करके ही state government को power दे दी जाती है तो ये होगा kind of devolution of power इसे तो देखो union government फिर से भी छीन सकती है आसानी से state government से तो ये है devolution of powers एक simple example आप समझ लीजे आसानी से इन दो terms का मतलब आपको समझ में आ जाएगा देखो 1992-93 में 73rd, 74th amendment आई यानि पंचायत को काफी सारी powers दे दी गई और सविधान में provision करके ऐसा किया गया 73rd और 74th amendment की साहिता से सविधान में नए provisions add किये गए और पंचायत को power दी गई हर 5 साल में एक election करवाना होगा state finance commission का गठन करना होगा काफी सारी बाते compulsory कर दी गई तो ये एक प्रकार से decentralization था लेकिन उससे पहले क्या हुआ करता था state government कभी election करवाती थी कभी नहीं करवाती थी थोड़ी बोद power अपनी तरफ से devolve कर देती थी पंचायत को वापस छीन लेती थी तो decentralization एक आप कहा सकते हो concrete method है हार governments अगर lower governments के साथ power share करना चाती है तो अब हम federalism के बारे में basic जानकाई discuss करते हैं ये जो time है वो निकल के आती है Latin word foidas से इसका मतलब है contract federalism एक परकार से आप कहा सकते हो government by contract contract होता है governments के बीच में जैसे इंडिया में union government और state governments के बीच contract है contract है क्या constitution constitution आपको पता है ना कि contractual document है preamble में लिखा हुआ है we the people of India having been decided तो ये एक परकार का contract है constitution में साफ तोर पे powers दी हुई है कौन सी entities पे union government अपना कानून बना सकती है पावर्स पूरी तरह से clearly explicitly defined है सविधान में तो ये क्या है ये contract है तो federalism आप कह सकते हो government by contract विबिन सेकोलर्स के क्या view है William H. Riker और A.V. Dice Riker का देखो ये कहना है federal government में क्या होता है कुछ areas ऐसे होंगे जिन में powers होगी central government के पास और कुछ areas ऐसे होंगे जिन में ultimate powers होगी state government के पास उसी परकार से A.V. Dice का ये कहना है federalism एक ऐसी political arrangement है जिसमें विबिन यूनिट्स है जैसे state या फिर province जो होते है ये units होते है विबिन जो units है वो union तो बनाना चाहती है लेकिन uniformity नहीं चाहती यानि जैसे इंडिया में देखो करनाटक अलग से state है तमिलाडू अलग से state है ये सारे मिलके बनाते हैं इंडिया लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरे इंडिया का एक culture है करनाटक का अलग से culture है वहाँ पे लोगों का और करनाटक की सरकार उस culture को maintain करती है और उसी परकार से Tamiladu का अलग से culture है वहाँ पे local culture और local culture को maintain किया जाता है तो kind of federalism एक ऐसा political arrangement है जिसमें विबिन units union तो बनाना चाहती है लेकिन वो uniformity नहीं चाहती सारे states करनाटक, Tamiladu, केरल चाहते हैं इंडिया बने लेकिन ये नहीं चाहते कि इंडिया का एक ही culture हो culture तो देखो एक example है essence यहीं निकलता है विबिन states यानि विबिन states union तो बनाना चाहते हैं लेकिन uniformity नहीं चाहते हैं अब next question ये उठता है कि federalism का model अपनाया क्यों जाता है विबिन countries के दवरा सबसे पहला point तो देखो अगर country कोई बहुत ज़्यदा वास्ट हो diverse हो तो diversity को accommodate करने के लिए federalism का model अपनाया जाता है कि अलग अलग states के पास power हो कि वो अपने अपने local जो diversity है उसको maintain कर सकें local culture को सहेज करक्स कें अगर पूरी एक ही government होगी बहुत बड़े reason में तो insurgency फैलना start हो जाएगी किसी reason को ये लगएगा कि देखो हमारे culture को ignore किया जा रहा है दूसरे reason के culture को भी यही लगएगा अगर local level पे government होगी तो वो अपने culture को सहेज करक्ने के लिए काम करेगी लोगों में नराजगी नहीं आएगी उन्हें लगएगा कि हाँ हमारी जो सरकार है हमारे culture के लिए काम कर रही है next good governance insure करने के लिए security के लिए common market के लिए अब next दिखो Alfred Stephen के द्वरा Federation के formation के 3 models दे जाते हैं पहला model है coming together model इसमें women states एक साथ आते हैं जैसे USA में 50 states एक साथ आए हैं और उन्होंने United States of America का निर्मान किया है जो की एक federation है दूसरा model है इंडिया का model holding together model हमने देखो women states का निर्मान किया है और सविधान में states को power दी है ताकि इस पूरे region को चलाया जासके पूरे देश को चलाया जासके यानि USA की तरह हमारे देश में ऐसा नहीं है कि अभी जैसे 29 states हैं कि 29 states एक साथ आए हो और उन्होंने decide किया हो कि हम मिलके इंडिया का निर्मान करते हैं ऐसा कुछ नहीं हुआ इंडिया में इंडिया पहले बना और इंडिया को चलाने के लिए states बाद में बने समझ गए तो holding together देश को hold करने के लिए federation का निर्मान किया जाता है ये इंडिया का model है तीसे नंबर पे model है putting together model जैसे USSR था USSR में कई सारे देश सामिल थे जिनको force की साइथा से federation में सामिल किया हुआ था डर दिखा के कबजा करके तो वो model था putting together model तीन models है कहीं भी आप use कर सकते हो Alfred Stephen ने दिये थे ये तीन models coming together USA में देखो 50 states आये थे और आज भी 50 states है ना ही एक state कम हुआ है ना ही एक state बड़ा है क्यूंकि USA का निर्मान बाद में हुआ 50 states पहले थे 50 states ने मिलके USA का निर्मान किया इंडिया में उल्टा है इंडिया पहले था इंडिया को चलाने के लिए इंडिया को होल्ड करने के लिए states का निर्मान बाद में किया गया इसी वज़े से states की संख्याद हमारे देश में लगातार बढ़ रही है और तीसे नंबर पे putting together model force की साहिता से कोर्जन की साहिता से federation का दिर्मान किया जाता है अब नेश देखो तीन terms के बीच हम difference जानते है unitary form of government confederation form of government और federation form of government unitary form of government का example देखने को मिलता है UK में confederation का example है European Union या फिर सार्क और federation का example है इंडिया unitary form of government में क्या होता है for example England में central government कुछ powers delegate कर देती है या फिर devolve कर देती है अपने provinces को for example UK में देखो England, Scotland, Wales, Ireland ये सब पार्ट है UK के और इनको autonomy दी हुई है United Kingdom की national government ने अब देखो ये जो autonomy दी हुई है सविधान की साहिता से नहीं दी हुई है सिधा सिधा union government ने अपने executive decision की साहिता से या फिर कानून बना के थोड़ी बहुत powers दे दी है अपने components को for example Wales को, England को, Ireland को तो ये जो type of government है वो unitary form of government है जिसमें central government के द्वारा से या फिर legislation की साहिता से अब बात करते हैं confederation की confederation देखो एकदम opposite होता है unitary form of government का जैसे देखो European Union में 28 देश है 28 देश एक साथ आए और उन्होंने थोड़ी थोड़ी power दे दी European Union को उन्होंने कहा कि ये power अभी हमारे पास है ये power आप ले लीजिए यानि women states एक साथ आ रही है एक बड़ी organization का निर्मान कर रही है और उस organization को अपनी powers दे रही है समझ गए तो confederation में देश पहले है संस्थाबाद में बनती है और देश अपनी powers को देते है संस्थाखो देखो दोनों cases में ध्यान रखने वाली बात ये है United Kingdom में unitary form of government है तो national जो government है UK में वो Wales से, Scotland से power वापस ले सकती है क्योंकि central government ने वहाँ पे power दी है delegate की है Wales को या फिर Scotland को या फिर England को या फिर Ireland को उसी परकार से confederation में भी जो देश एक साथ आये थे और जिन्होंने confederation का निर्मान किया था वो confederation से बाहर भी आ सकते है जैसे अभी जो UK है वो बाहर आ रहा है European Union से उन्होंने पहले power दी थी European Union को delegate की थी लेकिन आप वो बाहर आ रहे है European Union से अब तीसरा form of government है federation जो कि इंडिया में है इस में क्या होता है constitution में power divide होती है ना तो union government power लेती है state government से और ना ही state government power लेती है union government से union government और state government दोनों के दोनों power लेते हैं सविधान से ये सबसे important ध्यान रखने वाली बात है federation में union government और state government दोनों अपनी powers को ड्रा करते हैं constitution से ना तो union government state government को power देता है ना ही state government union government को power देते है और दो cases हमने जो पहले discuss किये उसमें क्या होता है Unitary Form of Government में union government power देती है state government को और confederation में state government power देती है union government को लेकिन federation जो की तीसरा case है इसमें कोई किसी को power नहीं देता दोनों अपनी अपनी पावर को ड्रा करते हैं constitution से हमारे सविधान का 7th schedule जिसमें साफ तोर पर बताया गया है union government किन मुद्दों पर कानून बना सकती है state government किन मुद्दों पर कानून बना सकती है और ये भी बताया गया है कौन सी चीजें concurrent list में आती है जिन पर दोनों के द्वारा कानून बनाया जा सकते है तो इंडिया एक federation form of government है federation के देखो मेली तीन features होते है division of powers होना चाहिए जो की हमारे देश के सविधान में है schedule 7 के हिसाब से return constitution होना चाहिए हमारे देश में है return constitution independent judiciary होनी चाहिए हमारे देश की judiciary independent है article 131 के हिसाब से center और state के बीच में कोई भी issue को लेके dispute होता है तो state government या फिर central government जा सकते है supreme court में तो इसका मतलब तीनो features इंडिया में देखने को मिलते हैं और इंडिया एक federal country है लेकिन देखो कुछ experts ऐसे भी है जो कहते हैं इंडिया एक federal country नहीं है इंडिया एक को ऐसी federal country है for example केसी वेर केसी वेर का कहना है इंडिया एक को ऐसी federal country है क्योंकि इंडिया में more centralized federal model है मतलब federal government की जो powers है वो ज़्यादा है as comparison to state governments जैसे इंडिया में all इंडिया services governor का जुपद है बहुत सारी ऐसी चीजें है जिससे ये जाहिर होता है कि centralized federal government है इंडिया में यानि powers ज़्यादा है union government के पास federal government के पास तो पूरी तरह से इंडिया federal country नहीं है इंडिया एक को ऐसी federal country है ये बोला गया था केसी वेर के द्वरा केसी वेर ये भी कहते है ना सिरफ इंडिया बलकि दूसरे जो federal governments है जैसे USA का वो example देते है USA में civil war हुआ उसके बाद जैसे जैसे USA का कद बड़ा international politics में तो USA की जो federal government है वो धीरे धीरे और जना strong होती गई तो USA में भी centralized federal government है ऐसा बोला जाता है उटने साफ थोर पे बोला है federalism जो है वो हमारे सविधान के basic structure का part है federalism का कोई एक model नहीं हो सकता federalism के बहुत सारे models हो सकते है और कोई जुरूई नहीं कि USA का federalism का जो model है वो बिल्कुल ठीक model है और उसे ही federalism का model माना जाए अलग-अलग देशों में federalism का अलग-अलग model भी हो सकता है USA जो example है वो dual federalism का example है इंडिया एक example है cooperative federalism का dual federalism का क्या मतलब होता है देखो USA में state government और union government के बीच powers का एकदम explicit difference है ना तो state government union government के काम में interfere करेगी कोई dependency नहीं है state government अपना काम करेगी union government अपना काम करेगी और union government, state government के कामकाज में interfere नहीं करेगी तो water tight compartments आप कह सकते हो USA में इस परकार का model है आपको मैं एक picture दिखाता हूँ ये picture आप देखिए ये dual federalism का example है cake है ना cake में layer होती है union government का काम है state government की state government अपना काम करेगी कोई dependency नहीं union government के उपर दोनों एक दूसरे के काम में interfere नहीं करेंगे कोई corporation का scope नहीं है तो ये है dual federalism का model जबकि इंडिया में है cooperative federalism का model दोनों की interlocking यानि interdependency देखने को मिलती है इंडिया में union government की dependency है state government के उपर तो इस परकार से जो marble बनता है marble cake model ये हमार देश का model है marble cake federalism के model को आप cooperative federalism भी कह सकते हो इंडिया के model में union government और state government एक दूसरे की मदद करते हैं हाथ पकड़ के आगे चलते हैं तो इंडिया का federalism का जो model है वो USA के federalism के model से अलग है कई सारे respect में जैसे देखो USA का federalism का जो model है वो legislative federation है जबकि इंडिया में executive federation है इसका मतलब देखो ये है इंडिया में state की importance ज़्यादा है executive level पे यानि administrative level पे union government कानून तो बना देती है लेकिन उन कानूनों को implement करने के लिए ज़्यातर समय union government को depend होना पड़ता है state government पे तो state government की ज़्यादा importance है executive level पे इंडिया में जबकि USA में उल्टा है USA में state governments के पास ज़्यादा power है legislative level पे यानि state governments ज़्यादा issues पे कानून बना सकती है legislative मामलों में उनके पास ज़्यादा powers है USA में दूसरा reference देखो इंडिया के federalism model और USA के federalism model में ये है इंडिया का federalism model as metrical है हमारे देश में राज्यसभा में सभी states की representation समान नहीं है UP 31 राज्यसभा members बेजता है कई states ऐसे भी है वो दो member एक member भेजते है हर्याणा पांच member भेजता है लेकिन USA में ऐसा नहीं है USA में सभी states के द्वारा दो members बेजे जाते हैं यनि सभी states पचास जो states है USA में सबकी representation equal है लेकिन इंडिया में राज्यसभा में सबकी representation equal नहीं है इंडिया में as metrical model है और as metrical model देखो ज़्यादा democratic भी होता है Granville Austin ये कहते हैं इंडिया का जो model है वो cooperative federalism का model है और Granville Austin Casey Weir के point of view को reset कर देते हैं Casey Weir ने क्या कहा था आपको याद होगा इंडिया जो है वो एक कोईसी federal country है Granville Austin कहते हैं नहीं इंडिया एक federal country है दो ही concept होते हैं या तो federal country या फिर unitary country कोईसी federal जैसा कोई concept नहीं होता और इंडिया एक federal country है ऐसा बोला जाता है Granville Austin के द्वारा इवन देखो हमारे जो current prime minister है पधाल मंत्री Modi उन्होंने एक नई टम इजाद की cooperative competitive model इस model के हिसाब से cooperation तो देखने को मिलेगा ही team India के बीच यानि sandal government और state government के बीच और विबिन state governments के बीच लेकिन इसके साथ-साथ healthy competition भी देखने को मिलेगा विबिन states के बीच निती आयोग ने देखो कितने सारे index release किये है for example health related index या फिर water composite index ये सारे index इसी लिए है ना विबिन states के बीच एक healthy competition को nurture किया जासके तो इसके बारे में आप जुरू लिखेगा competitive cooperative model और इसी model के आधार पर निती आयोग की स्थापना की गई है तब ही निती आयोग cooperative competitive federalism को और ज़्यदा आगे लेके जा रहा है तो इस परकार से हमने federalism का model समझा अब हम देखो सी राजा मोहन का जो इंडिन एक्सप्रेस का article है ना वो discuss कर लेते हैं आप GS paper 2 के इस topic से article को relate कर सकते हो देखो इस article में इंडिया यूरोप और रश्या इन तीनों की triangle के बारे में बात की गई है देखो एक बात जो बार बार बोली जाती हैं रश्या के साथ हमारे काफी पुराने रिष्टे हैं वो सिरफ देखो cold war के दुरान नहीं थे इवन उस से पहले भी देखिए रश्यान revolution जो आई ना 1917 से लेके 1923 के बीच में उस समय भी हमारे कितने सारे freedom fighters थे जो रश्यान revolution से motivate हुए इवन भगत सिंग की हमने कल चर्चा की थी वो लैनिन से काफी ज़्यादा inspired थे जिन्होंने रश्यान revolution में role play किया था उसके बाद जब second world war खतम हो गया तो USSR के साथ हमारे गहरे रिष्टे हो गए USSR ने इंडिया का काफी बार साथ दिया 1971 का war हम जीत के जिसमें USSR ने भी role play किया था USSR के साथ हमारी friendship treaty sign हुई थी तो कुछ experts बोलते हैं इंडिया के साथ इंडिया और रश्या के न sentimental relations भी है चलो इंडिया आज के समय में रश्या के उपर dependent है defense के लिए ये बात सही है लेकिन sentimental relations भी है इसी वज़े से इंडिया न यूरोप के साथ अच्छे relations नहीं maintain कर सका क्योंकि cold war के दुरान इंडिया की USSR के साथ नजदीक या थी जबकि यूरोप USA के साथ था यानि यूरोप opposite camp में था तो इस वज़े से इंडिया कभी यूरोप के नजदीक आया ही नहीं cold war के दुरान और आज भी जो दिक्कत है न यूकरेन वार की यूरोप के काफी सारे leaders इंडिया में आये यूकरेन के issue पर इंडिया रश्या को criticize नहीं कर रहा है लेकिन देखो अब आप ध्यान से सुनिएगा ये जो triangle है न एक तरफ यूरोप इंडिया रश्या अब ना इंडिया की तरफ से एक statement आई कि यूकरेन वार पर इंडिया की चुप्पी है इसका मतलब ये नहीं कि रश्या की invasion का इंडिया समर्थन कर रहा है इंडिया की तरफ से ये भी statement आई कि territorial integrity का सम्मान होना चाहिए अब आप ध्यान से देखें गए तो ये जो statements है न दोनों की दोनों ये रश्या के against है मतलब इंडिया open है अभी अपनी position change करने के लिए और इंडिया ने signal दिये है इंडिया को देखो ये धिरे-धिरे समझ में आ रहा है जैसे situation change हो रही है रश्या देखो आज के समय में काफी कमजोर हो गया है मतलब एक एक दिन का वार का न बहुत खर्चा आता है रश्या ने उक्रेयन के उपर वार छेड़ तो दिया लेकिन कोई end goal ध्यान में रखा नहीं फस गया मतलब trap में रश्या जो है काफी weak हो गया है international isolation हो गया है मतलब काईदे से देखो पुतीन को ना किसी भी कीमत पर ये युद छेड़ना नहीं चाहिए था एक बहुत बड़ी गल्ती है बहुत खर्चा हो गया कुछ हासिल हुआ नहीं पहले वो फिर वो रश्या से तेल नहीं परचेज करेगा या फिर यूएस से निकल नहीं परचेज करेगा तो उनको नुकसान होगा लेकिन जो रश्या को नुकसान हो रहा है वो बहुत ज़्यादा है दूसरे देश जो ट्रेड करना बंद करेंगे ना जा चुका है, जैसे देखो पुतिन की ना मुलाकात हुई थी बाइडन के साथ में, बाइडन ने उन्हें कहा था, चलिए healthy relationship explore करते हैं, क्योंकि USA को पहले ये लगता था कि रशिया को ना चाइना से अलग कर दिया जाए, बट ना पुतिन ने बात नहीं मानी बाइडन की, पुतिन गए थे चाइना के यातरा पर, उन्होंने बोला कि चाइना और रशिया की जो relationship है, वो limitless है, अब ये दो चीजें हैं ना, एक तो रशिया कमजोर हो चुका है, दूसरा रशिया पूरी तरह से चाइना के camp में जा चुका है, तो ये दो चीजें, इंडिया को enable कर रही है कि अब इंडिया West को नहीं छोड़ सकता, रशिया के लिए, क्योंकि देखो, ये रोप पहले तो चाइना के साथ अपनी relationship मजबूत कर रहा था, लेकिन USA के कहने पर, धिर धिरे उन्हें भी समझ में आ गया कि चाइना की जो policies हैं, वो aggressive है, उनका वेपार करने का त इंडिया एक बहुत बढ़िया option है, तो Europe इंडिया के साथ relationship मजबूत करना चाता है, और इंडिया के आडे रशिया नहीं आएगा, क्योंकि इंडिया को पता है, वीक रशिया, इंडिया के लिए उतना important नहीं है, जितना की मजबूत Europe, ये point writer रखना चाते हैं तो, इस परका से सम्मंदित हमारी आज की इस discussion में इतना ही है, तीन issues आज हमने details से discuss किये, thank you, thank you very much for discussion.